हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। बच्चों, जो आज आपकी वर्कशीट है कक्षा नाइन्थ की, वो है सामाजिक विज्ञान की और कार्यपत्रक है सतहत्तर और पाठ है चार जलवायु और तिथि है 28 जनवरी 2021। यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है और यहाँ पर आपको लिखना है कक्षा अध्यापक का नाम। तो बच्चों, आज की जो वर्कशीट है वो है आपकी सामाजिक विज्ञान भूगोल से और पाठ है जलवायु। तो समय को देखते हुए अब जो आपकी वर्कशीट के जो प्रश्न दे रखे हैं उनके जो जो वर्कशीट है वो आपके पास होगी, तो हम सीधे इनके उत्तरों पर चलते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है इसका, एक से पाँच तक अति लघु उत्तर वाले प्रश्न है, इनका उत्तर एक शब्द एक पद या अधिकतम तीस शब्दों में दीजिए। तो प्रश्न एक है, जलवायु का क्या अर्थ है? उत्तर है, जलवायु एक विशाल इलाके में लंबे समय अवधि तीस वर्ष से ज़्यादा में मौसम की आवश्यकता अवस्थाओं तथा विविधताओं का कुल योग ही जलवायु है। अगला क्वेश्चन है, गर्मियों में उत्तर भारत के मैदानी भागों में चलने वाली पवन को क्या कहते हैं? तो उत्तर है लू। लू ऐसे लिखेंगे लू। अगला है प्रश्न तीन, चेन्नई में अधिकांश वर्षा किन महीनों में होती है? उत्तर है अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर महीनों में चेन्नई में अधिकांश वर्षा होती है। प्रश्न चार, दिल्ली में होने वाली वर्षा मानसून की किस शाखा द्वारा होती है? उत्तर है दिल्ली में होने वाली वर्षा मानसून की बंगाल की खाड़ी की शाखा द्वारा होती है। प्रश्न पाँच, भारत में 400 सेंटीमीटर वार्षिक से कम वर्षा वाले दो क्षेत्रों के नाम लिखिए। उत्तर, भारत में 400 सेंटीमीटर वार्षिक से कम वर्षा वाले दो क्षेत्रों के नाम निम्नलिखित हैं। पहला है मध्य भारत, दूसरा है उत्तर पश्चिमी भारत। प्रश्न छः है, निम्नलिखित अनुच्छेद को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो ये आपका अनुच्छेद दे रखा है। उसके बाद प्रश्न है, कुंवार की उमस हमें क्यों नहीं सुहाती? उत्तर है, उच्च तापमान एवं आर्द्रता वाली अवस्था के चलते दिन का मौसम आर्द्र हो जाता है। आर्द्र आर्द्र हो जाता है, यह प्राय कुंवार की उमस कहलाती है। इसमें भी जो आपका ये दे रखा है नीचे ये अनुच्छेद, इसमें भी ये देखिए ये आंसर इसका दे रखा है, आप यहाँ से भी इसको आंसर को कर सकते हैं वर्कशीट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अक्टूबर तथा नवंबर के महीनों में मौसम में किस प्रकार के परिवर्तन होते हैं? तो इसका भी उत्तर जो है आप यहाँ से वर्कशीट में देख सकते हैं। अक्टूबर एवं नवंबर का महीना गर्म वर्षा ऋतु से शीत ऋतु में परिवर्तन का काल होता है। मानसून की वापसी होने के आ, से आसमान साफ एवं तापमान में वृद्धि हो जाती है। दिन का तापमान उच्च होता है जबकि रातें ठंडी एवं सुहावनी होती हैं। स्थल अभी भी आर्द्र होता है।
अगला क्वेश्चन है आपका, प्रश्न सात व आठ का उत्तर अधिकतम अस्सी शब्दों में दीजिए। तो प्रश्न सात है, मुंबई और चेन्नई की वर्षा की तुलना कीजिए और उनके अंतर के कारण दीजिए। तो उत्तर है, मुंबई में वर्षा ग्रीष्मकालीन के दौरान होती है। मुंबई और चेन्नई की वर्षा की तुलना और उनके अंतर के कारण निम्न प्रकार हैं। पहला, मुंबई। मुंबई में वर्षा ग्रीष्म कालीन के दौरान, ग्रीष्मकालीन यानी जून तथा जुलाई के दौरान होती है। चेन्नई में वर्षा शीतकालीन के दौरान अक्टूबर तथा नवंबर में होती है। इनके अंतर का मुख्य कारण यह है कि चेन्नई से लौटता हुआ मानसून बंगाल की खाड़ी से आर्द्रता ग्रहण करने के पश्चात बारिश करता है, जिसके कारण यहाँ शीतकाल में वर्षा होती है। ग्रीष्मकालीन में मानसून में चेन्नई वर्षा छाया क्षेत्र में आने के कारण कम वर्षा प्राप्त करता है। अगला क्वेश्चन है आपका आठवां क्वेश्चन, जलवायु और मौसम में क्या अंतर है? कोई तीन अंतर लिखिए। पहला, जलवायु और मौसम में निम्नलिखित अंतर हैं। पहला है, जलवायु एक विशाल इलाके में लंबे समय अवधि यानी तीस वर्ष से ज़्यादा में मौसम की अवस्था तथा विविधताओं का कुल योग है। विविधताओं का कुल योग है, जबकि मौसम एक विशेष समय में एक क्षेत्र के वायुमंडल की स्थिति को बताता है। यहाँ पर जो ये तीस वर्ष है, इसको आप ब्रैकेट में कर सकते हैं। अगला जो पॉइंट है इसका, मौसम तथा जलवायु के तत्व तथा तापमान, वायुमंडलीय दाब, पवन, आर्द्रता तथा वर्षण समान होते हैं। बच्चों, यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे मेरी आगे आने वाली वीडियो आपको समय पर मिल जाएगी। अगला है तीसरा पॉइंट, मौसम की अवस्था सामान्यतः एक दिन में ही अनेक बार बदलती है, परंतु फिर भी कुछ सप्ताह महीनों तक वायुमंडलीय अवस्था तकरीबन एक जैसी ही बनी रहती है। जैसे दिन गर्म या ठंडे या हवादार, शांत, आकाश बादलों से घिरा या साफ तथा आर्द्र या शुष्क हो सकते हैं। अगला है प्रश्न नौ, दस का उत्तर कम से कम अस्सी से सौ शब्दों में विस्तार से दीजिए। तो प्रश्न नौ का जो उत्तर है पहले उसे देखते हैं हम। प्रश्न नौ, दिल्ली के मौसम को प्रभावित करने वाले तत्व कौन कौन से हैं? उत्तर है समुद्र से दूरी। समुद्र के पास स्थित इलाकों में सम जलवायु रहती है, जबकि दूर स्थित इलाकों में विषम जलवायु रहती है। दिल्ली समुद्र से दूर होने के कारण यहाँ जलवायु विषम है। दूसरा, पश्चिमी विक्षोभ के कारण शीत ऋतु में दिल्ली में दिसंबर तथा जनवरी के माह में वर्षा होती है, जिससे यहाँ के मौसम में बदलाव आता है। तीसरा है वायुदाब तथा पवनें। गर्मियों में कम वायुदाब होने के कारण पवन ने समुद्र से स्थल की तरफ, जो पवनें हैं ये पवनें समुद्र से स्थल की ओर आगे बढ़ती हैं और इस कारण दिल्ली में वर्षा होती है। साथ ही साथ गर्मियों गर्मियों में चलने वाली लू भी दिल्ली के मौसम को प्रभावित करती है। अगला है प्रश्न दस, समुद्र से दूरी का किसी स्थान की जलवायु पर क्या प्रभाव हो सकता है? दो उदाहरण दीजिए। उत्तर है, समुद्र के पास स्थित इलाकों का तापमान वर्ष भर लगभग एक समान रहता है, जिसके कारण वहाँ की जलवायु सम रहती है। दूसरी तरफ समुद्र से दूर स्थित इलाकों में विषम जलवायु पाई जाती है, जलवायु पाई जाती है, अर्थात वहाँ सर्दियों में कड़ाके की सर्दी तथा गर्मियों में कड़ाके की गर्मी होती है। समुद्र के पास स्थित इलाकों में दैनिक तापांतर भी कम पाया जाता है, अर्थात दिन और रात के तापमान में ज़्यादा अंतर नहीं होता। उदाहरण है इसका, जैसे मुंबई और गोवा तटीय क्षेत्रों में आते हैं। तटीय का मतलब तट पर, किनारे, जिसके कारण वर्ष पर तापमान एक समान रहता है। शीत ऋतु में उत्तरी भारत में तापमान जीरो डिग्री के आसपास पहुंच जाता है, जबकि चेन्नई या मुंबई में इस ऋतु में भी तापमान लगभग 20 से 25 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना रहता है। तो बच्चों, ये थी आपकी वर्कशीट। यदि आपको इसमें कुछ प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।